हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी पैट के द्वारा 2021 के एग्ज़ाम के द्वारा जो van daroga की भर्ती कंप्लीट की जानी है, सात सौ एक पोस्ट जिसमें उन्नीस हज़ार कैंडिडेट को सेलेक्ट किया गया है, उसमें कुछ जो मामला है वो गड़बड़ा रहा है। ऐसी जो आ, मतलब खबरें हैं वो निकल के सामने आ रही है। यहाँ तक ये भी खबरें आ रही हैं कि भाई van daroga वाले जो बच्चे हैं वो इसमें जो योग्यता वगैरह का जो मैटर है, एलिजिबिलिटी एक मतलब कॉमन फैक्टर माना गया है इसमें, क्योंकि सभी को इसके लिए एलिजिबल मतलब एलिजिबल कर दिया गया है, चाहे किसी ने बी कॉम कर रखी है, चाहे किसी ने बी एस सी कर रखी है, चाहे किसी ने बी ए कर रखी है, जो कंबाइंड जो एक साथ मतलब करके लगाया है ना कट ऑफ को, है ना, तो वो एक बड़ा इसमें झोल झोल झाल जो है वो बनता चला जा रहा है। तो ऐसे में ये भी अफवाहें आ रही हैं कि जो इसका तेईस मतलब तीस तारीख को, तीस अप्रैल को जो इसका एग्ज़ाम होना है वो पीछे हट सकता है, है ना। तो देखिए, अभी ऐसी कोई आ, आप लोग खबर जो आ रही है निकल के कि भाई आपका जो एग्ज़ाम हट सकता है, तो अभी आप लोग विश्वास मत करिएगा इस पर, क्योंकि अभी मैंने इस केस का स्टेटस चेक किया, जो इस पर केस बताया जा रहा है ना, केस बताया जा रहा है इस पर तीस पाँच सौ उनसठ और इलाहाबाद मतलब बेंच में ये केस बताया जा रहा है। तो मैंने इलाहाबाद का जो कोर्ट केस स्टेटस है वो देखा तो तीस चार सौ उनसठ के नाम से वहाँ मुझे कोई मतलब केस नहीं मिला। तो कुल मिलाकर बात ये है कि अभी ये लिस्टेड भी नहीं हुआ केस, है ना। सत्ताईस तारीख को इसकी जनरेट जो तिथि है वो बताई जा रही है कि सत्ताईस तारीख, है ना। तो अभी कुल मिलाकर ये लिस्ट नहीं हुआ है और तब तक कोई फैसला नहीं होता किसी भी केस में जब तक उसकी फर्स्ट हियरिंग नहीं हो जाती या फिर जज साहब उस पर मतलब कोई अपना आदेश नहीं दे देते। तो आप लोग बिल्कुल भी इन अफवाहों से मतलब दूर रहें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी करें। तीस तारीख को ही लगभग जहाँ तक मुझे लगता है कि आपका एग्ज़ाम होना सुनिश्चित है, क्योंकि अभी कोर्ट से कोई या तो स्टे आ जाए या फिर कोई रोक रुकावट हो जाए या फिर कोर्ट कोई आदेश कर देता है तो, तो ही हम मान सकते हैं ना कि भाई हाँ जो आपका एग्ज़ाम है वो रुक सकता है। ऐसे कैसे मतलब <clears throat> कोर्ट में केस डाल दिया, तब तक सुनवाई नहीं होगी, दोनों पक्ष मिलेंगे नहीं, तब तक कैसे बात बन जाएगी जब तक कोर्ट आदेश नहीं देगा भाई भर्त, मतलब वर्तमान में जो भर्ती है उसे यहीं रोक दो, जैसा कि यूपीएसआई वाली भर्ती आप लोगों ने देखी होगी, है ना, करते रहे करते रहे फिर बच्चे जो है वो ट्रेनिंग पे चले गए। तो आप लोग इस मंजस को अपने दिमाग में ना पालें, होने के लिए कुछ भी हो आगे आने वाली कंडीशंस पे डिपेंड करता है। फिलहाल आप लोग मेरे कहने से यही मान के चलें कि आपके एग्ज़ाम की तिथि तीस अप्रैल ही निर्धारित है और उसी में आपका एग्ज़ाम होना है, ठीक है ना। और आगे क्या होगा, अगर कोई खबर निकल के आती है, कोर्ट केस में कुछ अपडेट निकल के आती है, तो बिल्कुल उस पर हम आप लोगों को अपडेट ज़रूर डालेंगे, ठीक है ना, ज़रूर देंगे। तो देखिए इसमें केस तो डाला गया है ऐसा सुनने में आ रहा है, मैंने मतलब आप लोग भी संख्या चेक कर लीजिए, तीस चार सौ उनसठ है और इलाहाबाद बेंच बताई जा रही है। उसमें मैंने कोर्ट केस में इसका जो स्टेटस है वो देखा तो वहाँ ये लिखा रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड। आप लोग भी खुद से चेक कर लीजिए एक बार, मैं आपको बता रहा हूँ। और इसमें 701 पोस्ट है, 19,000 के समथिंग में बच्चों को जो सेलेक्ट है वो किया गया है। इसकी कट ऑफ क्या रिवाइज्ड हो सकती है? तो देखिए, होने के लिए बहुत कुछ हो सकता है, ना होने के लिए कुछ भी नहीं हो सकता। तो जब तक आप लोग ये ना मान के चलें कि जब तक कोर्ट कोई आदेश नहीं दे देता है कि भाई इसका जो कट ऑफ है वो रिवाइज्ड होगा, है ना। अभी वही जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्टेड हैं वही अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहें। आगे आने वाले समय पे, उचित समय पे आप लोगों को सूचित हम ही कर देंगे अगर कोई खबर हुई तो। फिलहाल हमारे पास से खबर यही है कि अभी अगर कोर्ट केस फाइल हो भी गया है तो एकाएक सुनवाई नहीं होगी और ना ही एकाएक जो एग्ज़ाम कराने की जो तिथि है इनकी वो पेंडिंग में जाएगी, ठीक है ना। अभी लंबा समय पड़ा हुआ है, तीस दिन अप्रैल के पड़े हुए हैं, क्योंकि तीस अप्रैल को एग्जाम होना है, ठीक है ना भैया। तो अभी मार्च है और मार्च के बाद में तीस दिन पड़े हुए, कोर्ट की अगर सुनवाई होती है तो ही आप लोग ये मान के चलिएगा, कोर्ट कोई आदेश करता है तो ही मान के चलिएगा। अभी आप लोगों को कुछ नहीं मानना है, आप लोगों को किसी के द्वारा कहे गए कथन पे भी ध्यान नहीं देना है, ठीक है ना। जब तक हम आप लोगों को ना ये बता दें कि भाई आपका जो कोर्ट केस है वो पड़ गया है और आपकी जो एग्ज़ाम की डेट है वो स्थगित हो गई है या जो कट ऑफ है वो दोबारा से रिवाइज होके आएगी, ठीक है ना भैया। तो अभी ये मेरे पास से यही अपडेट है और बनाने के लिए कोई कुछ भी बनाए तो उसके लिए भाई कुछ नहीं कह सकते, उसका अपना अस्तित्व है, हमारा अपना अस्तित्व है। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।